हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the biology for NEET में। और देखिए, आज जो हमारा टॉपिक है वो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है बायोकेमिकल oxygen demand. देखिए, अगर हम बात करें बायोकेमिकल oxygen demand की, तो ये टॉपिक आप कहाँ पर पढ़ते हैं, कहाँ पर इसको स्टडी करते हैं, सबसे पहले तो हम इस बारे में बात करते हैं। तो देखिए, बायोकेमिकल oxygen demand जो है वो आप पढ़ते हो methods of determine extent of water pollution में, यानी जो वाटर पॉल्यूशन है उसके मेजरमेंट के अंदर हम इस टॉपिक को पढ़ते हैं कि बायोकेमिकल oxygen demand क्या होती है। तो आपको बता देते हैं कि बायोकेमिकल oxygen demand जो है उसके अंदर हम बेसिकली दो चीज़ों को डिस्कस करते हैं। एक तो होती है आपकी BOD और दूसरा होता है आपका COD। देखिए, BOD और COD क्या होता है। BOD को हम कहते हैं biological oxygen demand, जबकि अगर हम बात करें COD की तो COD को हम कहते हैं केमिकल oxygen demand. तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे बायोकेमिकल oxygen demand या biological oxygen demand कि BOD क्या होता है। तो देखिए, BOD होता है amount of, amount of free oxygen in water required for the biological oxidation, biological oxidation of organic matter under aerobic condition at 20 degree Celsius and for period of 5 days. तो देखिए, अगर हम बात करें biological oxygen demand की, तो इसमें क्या होता है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वाटर के अंदर, वो क्या करते हैं, ऑर्गेनिक मैटर का ऑक्सीडेशन करके उसको डिकम्पोज करते हैं। तो जब ये एरोबिक कंडीशन के अंदर जब ये इसका डिकम्पोजिशन करते हैं तो उनको वाटर के अंदर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है और उसी रिक्वायरमेंट को हम कहते हैं biological oxygen demand. अब बात करें, देखिए मान लीजिए कि फॉर द एग्जांपल कि हम कह सकते हैं कि पॉल्यूटेड वाटर है, तो आपको पता है कि पॉल्यूटेड वाटर आप किसे कहेंगे कि जिस वाटर के अंदर क्या हो, ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा हो। अगर ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होगा तो इसके डीकम्पोजिशन के लिए ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा होगी, क्योंकि अगर बैक्टीरिया इसको डीकम्पोज करेंगे तो उनको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए। It means polluted water जो है उसका जो BOD है वो ज़्यादा होगा, किससे, फ्रेश वाटर से। तो हम कह सकते हैं कि जो फ्रेश वाटर का जो BOD होता है वो कम होता है और पॉल्यूटेड वाटर है उसका BOD क्या होता है, ज़्यादा होता है। और यही एग्जाम्स के अंदर आपसे पूछा जाता है कि पॉल्यूटेड वाटर है उसका BOD क्या होता है, ज़्यादा होता है। अब देखिए आपको दे रखा है केमिकल oxygen demand की COD क्या होता है। तो देखिए हम चर्चा करते हैं अब COD पर। तो देखिए जो COD है, तो COD में हम कह सकते हैं कि तो देखिए जो COD है अगर हम उसकी बात करें तो COD होता है केमिकल oxygen demand. तो देखिए केमिकल oxygen demand के अंदर जिस प्रकार से एक ऑर्गेनिक मैटर जो है वाटर में उसको बैक्टीरिया डिकम्पोज करते हैं, उसी प्रकार कुछ ऑर्गेनिक सब्सटेंस भी होते हैं जो कि उस ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि amount of oxygen required for chemical oxidation, chemical oxidation of organic matter in sewage. यानी हम कह सकते हैं कि सीवेज जो है उसके अंदर कुछ केमिकल्स डाल देते हैं जो कि ऑर्गेनिक मैटर का डीकम्पोजिशन करते हैं। तो अब आप अगर बात करें BOD और COD की, तो COD का बेनिफिट क्या है? तो हम कह सकते हैं कि जो COD है गेट्स कंप्लीटली या just gets completed comparatively less time, यानी हम COD है उसको मेजर करने के लिए आपको तीन घंटे का टाइम लगता है। तीन घंटे के अंदर डिकम्पोजिशन हो जाता है और आप इसको एस्टिमेटेड भी कर सकते हो, इसलिए हम COD को यूज करते हैं।